पंजाब दे बीएड दे कैंडिडेट से जेड़े बीएड सेम टूच ने जान सेम फोर्च ने इस फोर वाले आली बहुत ज्यादा है और जेड़ा सेम टूवाले आली ओ ए लगबग ए समझो के जे गौर्मेंट जॉब्च जाना चान देने तां ए उना दा भी मोस्ट इंपॉर्टन चान्स है पी एस टेट दे फॉर्म आन वाले ने असी जान दे हां और इस साल लग जानदा है क्यों ए वीडियो पार यहां के विद्यार्थी ने सीरियस नहीं होंदे खास करके बीएड सेम टूदे जेखो जे दो साल बाद देड़ साल बाद भी आया है स साल तो पहला नहीं आना एलेक्शन करके साल तो भी ऐस वक्त लेट हो चुका है सो जदो तक बेएड सेम टूवाले ने करना है अपनी बीएड नों कम्प्लीट कर लेना है ओधों तक पी एस टेट दे फॉर्म शायद आंगी फिर आंगे वेट करोगे पिपर दोगे रिजल् जांदी आने मन लो तुसी बीएड कर दे हो रिजल्ट आंदा है उद्रों गौर्मेंट जॉब एडवर्टाइज हो जांदी है तो उना विद्यार्थिया नों फाइदा रहेगा जेड़े विद्यार्थिया ने पी एस टेट क्लियर कर लिया है ओ क्लियर करन लिए सिर्फ ए एस टेट फिल करना चाहिदा है मिनिममम वन लैक दे क्रीब पेपर टू दे विच कैंडिडेट अपीर हुन देने और असी जान दे हां के नाइंटी मार्क्स वाला जनरल कैटेगरी वाला और एटी टू वाला रिजर्फ कैटेगरी वाला क्लियर कर दा है तो जेड़े विद प्रिवियस यहर दे पी एस टेट दे सारे दे सारे पेपर एक वारी सॉल्व कर जो जहां पढ़ जो जहां उननों अटेम्ट कर लो उदेली बुक्स भी अवेलेबल ने तो दोजार ग्यारां बारां तो बाद चौवी तक दे जन्ने भी सारे पेपर है ओ एक सिस्टम विच अवेलेबल और ओदे नाल थोड़े प्रैक्टिस सेट हो जान तो एक कोर्स डेवेल्प किता है तो अडेली जेदे विच पी एस टेट दे सारे ही पेपर होंगे सीडी पी होएगा लेंग्वेज वन लेंग्वेज टू इंग्लिश थे पंजाबी और दूसरी जड़ी है तो मैज साइंस दे और इस तो इलावा फिजिकल एड्यूकेशन होर वी सब्जेक्ट है उना दे एक पेपर अवेलेबल होंगे सो जे बुक ना कंपैरिजन करिये ता एस कोर्स दा की फायदा रहेगा कि तुसी जदो अटेम्ट करने कर शुरू कर दे हो फॉर एक्जम्बल सीड जे वीक चल दा हम और जई जरूरत होएगी दूसरा कॉर्स और चल रहे है और विच तुसी शिफ्ट कर सकते हों मतलब फॉले कर सकते हो मैं यह मन्हों फिंगल सब्सक्राइक दूरिस ιαर दे प्र रिऊच्छय तो आ भियदा है वागída दोब टूर घृत ब्रूनर मेरे वीक चल रहेने ते सर इसते कुछ होर वी ती चाली पिया सौ क्वेशन सर पादयो तां जो असी ओ क्वेश्चन दी एक्सरसाइज कर लिए तो वो क्वेश्चन ओन डिमांड तो अनों मिलन गे इस तो इलावा जड़े में मेजर टॉपिक जड़े ने तंग कर देने जना चो और के इनना देट टॉपिक वाईज टॉपिक वाईज कुछ एकुछ टॉपिक डरें गोर जैन्डर स्कूल गुफुर्फ को हमलेस ब्ने सब्सक्रावट जड़े कुछ और इन्रिपीट हो जन्दियाने तीन्यी आइए डिया सेम रिपीट चुट थो वाइस वी चौस्चने एस कोर्स विच अवेलेबल होंगे सो ए पी एस टेक्ट मास्ट्री कोर्स है जहां एंसी क्यू सीरीज है जिस विच तो अनू हुन प्रीविएस येर दे कोश्चन प्रेक्टिस है कोश्चन ऑन डिमांड तो अड़ी ज़रूरत है तो तुसी मंग दे हो टॉपिक वाइज इस त एक चीज नहीं होईगी कि टीचर जड़ा है इस कोर्स शामल नहीं होएगा मेरी कोशिश होएगी कि मैं तो अनू फ्री विच वख्रे तरह गाइड करा हां जे कर हो सक्या ते ओते डिमांड तो अड़ी होई ओते वी पूरा कॉर्स डवेल्प कर दांगे फिर ऑनलाइन क्ला रख रहे हां जिमें बियाड एंटरस्टस दा सिर्फ और रख्या है दो सो वीर पैदा कॉर्स रख्या होया है जिन विच सारे पेपर ही सारा कुछ मिलदा है तो लगबग इदे करीब ही कोशिश करांगे रख लिए लेकिन तिन सो दे करीब हो सकता है ओ तो अनू दस दिन न यह हैं एटी टी दियां जिनना ने पंजाबी दा पेपर देना है ओ कोर्स वी डिवेल्प हो चुका है बलजीत सर ने उननों टीच करनगे ते उनना दे नाल नाल उनना पिर पिछले साल दे पेपर प्रैक्टिस सेट कॉस्चन ओन डिमांड टॉपिक वाइस ओ सब कुछ तो प्रिंटर, नेट तो भी मिल जाने हैं उनना नों सॉल्व करके बेखक दे दिया हां जटो लगडा है के इसाइब साफ नों इसको बिशेष ता है के बाइलंगल होएगा हर स्भाइब कॉस्चन ओक होएगा ता नों इंगलिश वुच्वी और पंजाबी विच्वी उस्से कर रहां जिस तरह फाइनल विच्च हुंदा है एदे विच्च तो आड़े ग्राफ ड्रा हो जान देने के केड़े एरिया विच्च तुसी बैटर जान लो जाने हो और कॉश्चन गलत कॉश्चन दे गलत होंदा कारण उस दी कि एक्स्पांजेंशन जा सई है ते उस दी एक्स्पांजेंशन जा गलत भी कर सकते हां जा सई वी कर देंप कारण ताभी कर देंप都是 एंड इस वाई मेरे मताबक एस दे तुसी सोच सकते हूं जा ठीक लगए थैंक यू